Hello my dear lovely students, welcome back to my channel Shubham lecturer. Student, आज का ये वीडियो class 12 English का एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है। हमारे बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट कर रहे थे कि सर आप english के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर पर वीडियो बनाइए, क्योंकि सारे सब्जेक्ट की तैयारी हमारी चल रही है, लेकिन english एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें हमने अभी अच्छे से तैयारी नहीं की है। तो भैया हम तैयारी को आधा अधूरा नहीं रहने देंगे और सभी सब्जेक्ट की तरह english में भी आपको टॉपर बना कर रहेंगे। आज के इस video में हम class 12 English का जो supplementary reader है, आपके english का जो लिटरेचर है वो 3 पार्ट्स में डिवाइड है, english प्रोज, पोएट्री और सप्लीमेंट्री। तो प्रोज के क्वेश्चंस तो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं और आगे भी बताऊंगा। आज हम सप्लीमेंट्री के क्वेश्चंस को पढ़ेंगे और ये वीडियो इतना स्पेशल क्यों है, क्योंकि इस वीडियो में हम supplementary reader के चैप्टर 1 से लेकर चैप्टर 6 तक, यानी कि 12th English के चैप्टर 1 से लेकर चैप्टर 6 तक जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सबको एक ही वीडियो में पढ़ेंगे। वैसे हमने इस वीडियो में आपका एक चैप्टर का एक क्वेश्चन लिया है, यानी कि टोटल हम 6 क्वेश्चन पढ़ेंगे, लेकिन ये 6 ऐसे क्वेश्चन हैं जो आपकी बोर्ड एग्जाम में रिपीटेड है, मतलब आते रहते हैं और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट की कैटेगरी में ये आते हैं VVI के। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। देखिए सबसे पहले ये जान लीजिए चैप्टर्स जो आपके हैं वो कौन कौन से हैं जिसके क्वेश्चन हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। वैसे चैप्टर वाइज क्वेश्चन भी मैं आपको प्रोवाइड करवा चुका हूं, अगर आप लोग सर्च करेंगे the third level chapter important question Shubham lecturer, आपको वीडियो मिल जाएगा। किसी भी चैप्टर का सर्च करना है, पीछे Shubham lecturer लगा दो भैया, वीडियो आपके पास हाजिर है। ठीक है, देखिए सबसे पहला हमारा जो चैप्टर है the third level, दूसरा है the tiger king, तीसरा है journey to the end of the earth, चौथा है the enemy, पांचवा चैप्टर है on the face of it और छठवां चैप्टर है मेमोरीज ऑफ चाइल्डहुड। ये जो 6 चैप्टर है सबके एक एक क्वेश्चन पढ़ेंगे, टोटल 6 क्वेश्चन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, टाइम वेस्ट क्यों करें। ठीक है, एक ही वीडियो से आपका 8 नंबर क्लियर हो सकता है। ठीक, तो चलिए देखते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन हम सबसे पहले देखेंगे, क्योंकि जो फर्स्ट है भैया वो फर्स्ट ही रहेगा। ठीक है, देखिए क्वेश्चन है ये हमारे the third level chapter से है। क्वेश्चन है कि Sam wrote, what did Sam write in his letter to Charlie, यानी कि व्हाट क्या, did Sam, Sam ने राइट लिखा, इन his letter अपने लेटर में, अपने पत्र में, टू चार्ली, चार्ली को। तो सैम ने चार्ली को लिखे अपने पत्र में क्या लिखा, मतलब जो सैम ने चार्ली को पत्र लिखा उसमें क्या लिखा था। जैसे आपको कोई आकस्मिक अचानक कोई लेटर देकर चला जाए तो आप लोग सोचेंगे अरे यार आज तो लेटर मिल गया, अब कौन सा लेटर है, एडिटर लेटर है, कंप्लेंट लेटर है या लव लेटर है, वो तो आपको ही पता होगा। ठीक है, तो ऐसे ही वो पूछ रहे हैं कि क्या लिखा था आखिर उसमें। तो देखिए भैया ये चैप्टर है, इसमें क्या है, Sam wrote that, Sam wrote, उसने लिखा था दैट की ही ऑलवेज, वो हमेशा वांटेड चाहता था, टू बिलीव विश्वास करना, इन the idea यानी कि विचार पर, ऑफ थर्ड लेवल, थर्ड लेवल के, ठीक है। तो सैम ने लिखा कि वो हमेशा थर्ड लेवल के विचार पर विश्वास करना चाहता था, मतलब उसे विश्वास था कि थर्ड लेवल है। बट एंड अब और नाउ अब that he is वो है दियर वहां हिमसेल्फ स्वयं, अब वो वहां स्वयं है थर्ड लेवल पर। ही इनकरेज, वो इनकरेज का मतलब क्या होता है, प्रोत्साहित करता है चार्ली, चार्ली को, एंड लुइसा, एंड लुइसा को, टू नेबर कभी नहीं, स्टॉप रुकने का, लुकिंग फॉर तलाश इट इसकी, ठीक है। तो वो जो है सैम जो है उसने अपने पत्र में लिखा था कि वो हमेशा तीसरे स्तर के जो थर्ड लेवल है उसके विचार पर विश्वास करना चाहता था, ठीक है। लेकिन अब जब वह खुद वहीं पर है, खुद मौजूद है, तो वो जो है चार्ली और लुइसा को प्रोत्साहित करता है कि वह इसकी तलाश कभी ना छोड़े, निरंतर तलाश करते रहें, ठीक है। मतलब वो थर्ड लेवल की बात कर रहे हैं, ठीक। तो वही चीज लिखा गया था, क्वेश्चन था, एक बार मैं फिर से रिपीट करूंगा। जब भी मैं आपको question word by word Hindi meaning बताता हूं तो बाद में आपको पूरा क्वेश्चन भी बताता हूं ताकि क्लियर हो जाए कॉन्सेप्ट, कुछ भी छोड़ेंगे नहीं, ठीक है। देखिए, What did Sam write in his letter to Charlie, यानी कि सैम ने चार्ली को पत्र में क्या लिखा था, ठीक है। तो Sam wrote that he always wanted to believe in the idea of third level. Sam ने लिखा था कि वो हमेशा थर्ड लेवल के विचार पर विश्वास करना चाहता था। And now that he is there himself, अब जब वह वहां स्वयं खुद वहां है, he encourage Charlie and Louisa to never stop looking for it. वो चार्ली और लुइसा को प्रोत्साहित करता है कि वो इसकी तलाश कभी न छोड़े, निरंतर तलाश करते रहें। देखिए अगर आपने चैप्टर पढ़ रखा होगा भैया तो ये सब आपके लिए बिल्कुल इजी लग रहा होगा, जिसने नहीं पढ़ा है उसको थोड़ा बहुत तो लगेगा ही कि यार ये क्या पढ़ रहा हूं मैं, लेकिन हाई ये english पढ़ना तो पड़ेगा ही, ठीक है। दूसरा देखिए क्या है question, what will the Maharaja, अब ये भैया दूसरे चैप्टर से है, the tiger king से। चैप्टर में क्या होता है, महाराजा जी का जन्म होता है, ज्योतिषी आते हैं, वो बताते हैं कि राजा जी बहुत बड़े महान योद्धा होंगे, लेकिन इनकी मृत्यु टाइगर के कारण होगी। अब राजा को भी बहुत आश्चर्य होता है कि टाइगर्स को क्या करेंगे, छोड़ेंगे नहीं, क्योंकि इनके कारण मेरी मृत्यु होगी। तो देखिए, what will the Maharaja do to find the required number of tigers to kill, यानी कि व्हाट क्या विल करेगा the Maharaja, Maharaja do का मतलब होता है करेगा, ठीक है, ये विल है हेल्पिंग वर्ब। टू फाइंड यानी कि फाइंड का मतलब होता है पाना, the required number, रिक्वायर्ड नंबर का मतलब होता है जो बची हुई संख्या है, ठीक है, ऑफ टाइगर, टाइगर का टू किल, मारने के लिए। तो पूछा जा रहा है कि बाघों को मारने के लिए उनकी अभीष्ट संख्या प्राप्त करने के लिए महाराजा क्या करेगा। मतलब देखिए, वो मारते मारते अपने राज्य में बाघों को मारते मारते थक गया, फिर भी 100 बाघ पूरा नहीं हुए। फिर उसने सोचा चलो किसी ऐसी लड़की से शादी कर लेते हैं जिसके राज्य में बहुत सारे बाघ हों, फिर वहां पे जाएंगे दामाद बन के और ससुर जी के राज्य में बहुत सारे बाघों का शिकार करेंगे और मेरा 100 बाघों का सपना भी पूरा हो जाएगा, उसको मारने का जो टारगेट है वो भी पूरा हो जाएगा। तो क्वेश्चन था कि what will the Maharaja do to find the required number of the tiger to kill, यानी कि बाघों को मारने के लिए उनकी अभीष्ट संख्या प्राप्त करने के लिए महाराजा क्या करेगा। तो the Maharaja, Maharaja killed, मारेगा, किल्ड का मतलब होता है मारना, किल का मतलब मारना है, किल्ड है, ठीक है, 70 टाइगर्स यानी कि 70 बाघों को विद इन 10 ईयर्स यानी कि 10 साल के मध्य ही, ठीक है। तो जो भैया महाराजा हैं उन्होंने 10 वर्षों के अंदर ही 70 बाघों को मार डाला। 100 बाघों का उनका मारने का टारगेट है, 70 को उसने 10 साल के अंदर मार दिया। फिर उनके राज्य में बाघ की कमी हो गई, ठीक है। फिर वो क्या किया उसने, then तब ही मैरिड, उसने शादी किया या विवाह किया ये गर्ल, एक ऐसी लड़की से फ्रॉम the state, उस राज्य के, व्हिच जहां had a large number of tigers, जहां बहुत सारे टाइगर्स की संख्या थी। फिर उसने सोचा कि अब हमारे राज्य में तो बाघ है नहीं, तो फिर उन्होंने उस राज्य की एक लड़की से शादी किया जहां बड़ी संख्या में बाघ थे, बहुत सारे बाघ थे। अब वहां पे बाघ होंगे भैया, वहां पे जाकर वो शिकार करेगा, उनका टारगेट भी पूरा हो जाएगा और जो ज्योतिषी हैं उनकी भविष्यवाणी भी गलत हो जाएगी। लेकिन गलत नहीं हुई भविष्यवाणी, आगे मैंने बताया था क्वेश्चन में जब मैं आपको चैप्टर वाइज पढ़ा रहा था। और भी अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर करना है तो चैप्टर वाइज क्वेश्चन भी पढ़ लीजिए जाकर, ठीक है, सब क्लियर हो जाएगा। आगे देखिए, the Maharaja, Maharaja killed, killed का मतलब था मारना, 5 और 6 टाइगर ईच टाइम, यानी कि 5, वो 5 या 6 बाघों को ईच टाइम हमेशा मारता था, मतलब पर डे लगभग समझ लीजिए आप, ठीक है। मतलब वो 5 या 6 बाघों को मार देते थे जब वो हर बार जब वो महाराजा, और कब मारते थे देखिए, ही विजिटेड, जब वो यात्रा करते थे his father in law, अपने ससुर जी के यहाँ। तो इनका कहना है कि हर बार जब वो अपने ससुर जी से मिलने जाते थे तो वे 5 या 6 बाघों को मार देते थे। मतलब जब भी वो अपने ससुराल जाते थे तो 5 से 6 बाघों को वो निपटा देते थे, ठीक है। ऐसे ऐसे उनका टारगेट पूरा होता रहता था। 10 इस प्रकार he was able, वो समर्थ हुए टू किल, मारने में 99 टाइगर्स, 99 बाघों को। इस प्रकार वे 99 बाघों को मारने में सफल रहे, एक बाघ को वो नहीं मार पाए, लास्ट में उसी बाघ के कारण समझ लीजिए मृत्यु हो गई। वैसे वह लकड़ी का बाघ था लेकिन मृत्यु तो बाघ के कारण ही हुई। एक बार फिर से मैं रिपीट करूंगा, देखिए What will the Maharaja do to find the required number of tigers to kill, यानी कि बाघों को मारने के लिए उनकी अभीष्ट संख्या प्राप्त करने के लिए महाराजा क्या करेगा। तो the Maharaja killed 70 tiger within 10 year, महाराजा ने 10 साल के अंदर 70 बाघों को मार डाला। Then he married a girl from the state which had a large number of tigers, फिर उन्होंने उस राज्य की एक लड़की से शादी की जहां बड़ी संख्या में बाघ थे। The Maharaja killed 5 और 6 tigers each time he visited his father in law. तो महाराजा जब अपने ससुर से मिलने जाते थे तो वे 5 से 6 बाघों को मार देते थे, ठीक है। 10 इस he was able to kill 99 tiger, इस प्रकार वो 99 बाघों को मारने में सफल रहे, ठीक है। 99 बाघों को उन्होंने मार दिया। अपने राज्य में तो उन्होंने लगभग 70 बाघों को मारा, बाकी 29 समझ लीजिए बाघों को अपने ससुर जी के वहां मारा और 100 वाले टाइगर को नहीं मार पाए वो। आगे देखिए तीसरा क्वेश्चन हमारे नेक्स्ट चैप्टर से होगा जिसका नाम है journey to the end of the earth. देखिए क्वेश्चन है कि what surprise the author most about Antarctica, यानी कि what surprise, किसने आश्चर्य किया the author लेखिका को मोस्ट अबाउट अंटार्कटिका, यानी कि सबसे ज्यादा अंटार्कटिका के बारे में। तो क्वेश्चन है कि अंटार्कटिका के विषय में किस बात पर लेखिका को सबसे अधिक आश्चर्य हुआ, ठीक है। लेखिका है हमारी टिसाना दोषी जी, उनको, ठीक है। देखिए the author got, author ने पाया the knowledge, ऐसा ज्ञान, नॉलेज का मतलब क्या होता है, ज्ञान, ठीक है। तो लेखक को ये ज्ञान हुआ, the author got the knowledge, लेखक को ऐसा ज्ञान हुआ दैट कि इंडिया एंड अंटार्कटिका, इंडिया और अंटार्कटिका बियर वंस, वे थे once part of the same land mass, यानी कि वंस पार्ट, एक ही हिस्सा आप सेम लैंड मास, यानी कि एक ही भूभाग के, ठीक है। तो लेखक को जब ये ज्ञात हुआ, जब ये पता चला कि भारत और अंटार्कटिका कभी एक ही भूभाग के हिस्सा थे, this fact, इस तथ्य ने सरप्राइज उन्हें सबसे ज्यादा आश्चर्य किया हिम उन्हें मोस्ट अबाउट अंटार्कटिका, अंटार्कटिका के बारे में, एज एट प्रेजेंट, क्योंकि इस वर्तमान में the climate, जलवायु ऑफ these places, इन दोनों स्थानों की is all together different, यानी कि बिल्कुल अलग है, ठीक है। तो अंटार्कटिका के बारे में जब उन्हें इस तथ्य में उन्हें सबसे ज्यादा आश्चर्य हुआ कि वर्तमान में इन स्थानों की जलवायु बिल्कुल अलग है। देखिए भारत और अंटार्कटिका की जो जलवायु है, जो क्लाइमेट है, वो बिल्कुल अलग है। और लेखिका को ये पता चला जब कि भारत और अंटार्कटिका कभी एक ही भूभाग के हिस्सा थे, ठीक है, और दोनों की जलवायु भी अलग अलग है, तो इस पर उन्हें बहुत ज्यादा सरप्राइज हुआ, मतलब आश्चर्य हुआ, ठीक है। तो क्वेश्चन आपका था कि what surprise the author most about Antarctica, और अंटार्कटिका के विषय में किस बात पर लेखिका को सबसे अधिक आश्चर्य हुआ। तो the author got the knowledge that India and Antarctica were once part of the same land mass, यानी कि लेखक को जब ये ज्ञात हुआ, जब ये पता चला कि भारत और अंटार्कटिका कभी एक ही भूभाग के हिस्सा थे, this fact surprised him most about Antarctica as at present the climate of these places is all together different, यानी कि अंटार्कटिका के बारे में इस तथ्य ने उन्हें सबसे ज्यादा आश्चर्य किया कि वर्तमान में इन स्थानों की जलवायु बिल्कुल अलग है, ठीक है। वो एक ही भूभाग के पहले हिस्सा थे और आज दोनों की जलवायु अलग है, तो भैया सरप्राइज वाली बात है यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है 4 नंबर, ये हमारे फोर्थ चैप्टर से होगा, the enemy chapter से। देखिए, what was the chief concern of Sadao's father, यानी कि इसमें एक सदाओ जी हैं, तो आपसे पूछा जा रहा है कि the what was the chief concern of Sadao's father, यानी कि व्हाट क्या, वाज था, the chief concern यानी कि मुख्य चिंता, आप सदाओज, सदाओज के फादर पिता की। तो सदाओ के पिता की मुख्य चिंता क्या थी? तो देखिए जितने भी पिता होते हैं वो चाहते हैं हमारा बच्चा जो है वो सक्सेस हो, कहीं जॉब मिल जाए या फिर आगे बढ़े, डॉक्टर बने, इंजीनियर बने, ठीक है। तो ऐसा वो भी चाहते थे क्योंकि वो भी इंसान ही है। देखिए the chief concern मुख्य चिंता आप सदाओज फादर, सदाओ के पिता की वाज थी सदाओज एजुकेशन, सदाओ की शिक्षा। तो सदाओ के पिता की मुख्य चिंता सदाओ की शिक्षा थी, क्योंकि कोई भी पिता है वो अपने बच्चे को शिक्षित देखना चाहता है। वो भले ही गरीब रहा हो, किसान रहा हो या कुछ भी रहा हो, वो चाहता है मेरा बच्चा जो है मुझसे भी बड़ा आदमी बने, ठीक है। आप लोगों ने देखा होगा क्योंकि एक डायलॉग है कि जब माँ अपने बच्चे को लेती है तो अपने गोद में लेती है, जब पिता लेता है तो उसे कंधे पर बैठाता है, क्योंकि पिता सोचता है कि मेरा बच्चा वहाँ तक देख सके, वहाँ तक पहुँच जाए जहाँ तक मैं नहीं पहुँचा, ठीक है। आगे देखिए, the chief concern of Sadao's father was Sadao's education. Sadao के पिताजी की मुख्य चिंता सदाओ की शिक्षा थी। फॉर this very purpose, इसी उद्देश्य से, ठीक है, ही उन्होंने सेंट सदाओ टू अमेरिका, उन्होंने सदाओ को अमेरिका भेजा, टू लर्न पढ़ने के लिए, सर्जरी एंड मेडिसिन यानी कि सर्जरी और मेडिसिन के बारे में। तो इसी उद्देश्य से उन्होंने सदाओ को सर्जरी और चिकित्सा सीखने के लिए अमेरिका भेजा। तो क्वेश्चन था कि what was the chief concern of Sadao's father, Sadao के पिताजी की मुख्य चिंता क्या थी? तो the chief concern of Sadao's father was Sadao's education, Sadao के पिता की मुख्य चिंता सदाओ की शिक्षा थी। For this very purpose he send Sadao to America to learn surgery and medicine, इसी उद्देश्य से उन्होंने सदाओ को अमेरिका चिकित्सा और सर्जरी सीखने के लिए अमेरिका भेजा था, ठीक है, क्योंकि अमेरिका में वो सोच रहे थे बहुत अच्छी शिक्षा मिलेगी इसको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, 5 नंबर। अब देखिए स्टूडेंट हमारा क्वेश्चन नंबर 5 है, ये हमारे 5 चैप्टर्स ही है, on the face of it, ठीक है। देखिए, how did Derry get his face burnt, यानी कि how did dairy, dairy ने कैसे गेट his face अपने चेहरे को बर्न्ट जल गया, मतलब डेरी का चेहरा कैसे जल गया, ये क्वेश्चन है कि डेरी का चेहरा कैसे जल गया। तो ये भी एक घटना, ये देखिए, the face of Derry, Derry का चेहरा did not get burn with fire, यानी कि did not get burn नहीं जला था, विथ फायर आग से।
तो डेरी का चेहरा जो है वो आग से नहीं जला था, ठीक है। वंस एक बार, डेरी हिमसेल्फ स्वयं ही, अननोइंगली, अननोइंगली का मतलब होता है अनजाने में, ठीक है, गॉट एसिड मतलब एसिड जो होता है all down on the side of his face, वो उनके चेहरे पर गिर गया, मतलब एसिड जो होता है, ठीक है, तेजाब, वो उनके चेहरों पर गिर गया। एंड और the acid burnt it all away, और एसिड से उनका चेहरा पूरी तरह जल गया। तो how did Derry get his face burnt, Derry का चेहरा कैसे जल गया? तो the face of Derry did not get burn with fire, Derry का चेहरा जो है वो आग से नहीं जला था, ठीक है। Once Derry himself unknowingly with got acid all down on the side of his face and the acid burnt it all away, क्योंकि एक बार डेरी के चेहरे पर अनजाने में तेजाब पड़ गया और तेजाब से चेहरा जल गया। भैया तेजाब जो है बहुत ही जानते हैं हार्मफुल होता है, अगर चेहरे पर पड़ जाए, कहीं भी स्किन पे पड़ जाए तो वो जल जाता है, ठीक है। 6 नंबर क्वेश्चन देखिए, हमारे 6 चैप्टर मेमोरीज ऑफ चाइल्डहुड से है। देखिए, what advice did Anna offer Bama, यानी व्हाट क्या एडवाइस सलाह, did Annan, Annan ने ऑफर दिया बामा, बामा को। तो क्वेश्चन है आपका कि अन्नान ने बामा को क्या सलाह दी। देखिए नाम भाई दूसरी तरह से है क्योंकि चैप्टर का नाम ही वैसे। तो अन्नन ने बामा को क्या सलाह दी? तो देखिए उन्होंने सलाह दी जो हर एक दोस्त को दूसरे दोस्त को देना चाहिए मेरे अकॉर्डिंग। मैं उस एज की बात कर रहा हूँ जब पढ़ाई करते हैं स्टूडेंट, ठीक है, उसकी बात कर रहा हूँ। अन्नन ऑफर्ड एडवाइस, अन्नन ने वो सलाह दी ऑफ स्टडिंग यानी कि पढ़ने की, विथ केयर यानी कि सावधानी से। तो अन्नन ने सावधानी से पढ़ने की कि बहुत अच्छे से पढ़ो, लर्निंग ऑल she can और अपने पाठों को याद करने की, मतलब जो भी दिया जा रहा है उस सब कुछ सीखने की, याद करने की, to be ahead in her lesson और अपने पाठों में आगे रहने, मतलब कोई भी पाठ हो उसको अगर पढ़ने के लिए सर बोले तो उसको एक दो दिन पहले ही आप पढ़े रहे हैं, पहले ही पढ़े रहे हैं, ठीक है, ताकि स्मार्ट बच्चे की तरह आप कर सकेगा। एंड टू वर्क हार्ड और कठिन परिश्रम करने की सलाह दी। मतलब एक नहीं दो नहीं पूरे चार सलाह उन्होंने दी। अन्नन ने कहा कि सावधानी से पढ़ो, सब कुछ सीखो, याद करो जो भी दिया जाए, अपने पाठों में हमेशा आगे रहो। सर जी आपसे कहें आपको परसों जो है तीसरा चैप्टर सुनाना है तो आपको तीसरा चौथा पांचवा सब याद होना चाहिए, आगे रहो, ठीक है, और कठिन परिश्रम करने की सलाह दी। Then the people will come to her, और उन्होंने ये भी बताया then तब the people लोग will come आएंगे टू हर तुम्हारे पास, एंड और अटैच देमसेल्फ टू हर और खुद को तुमसे जोड़ेंगे, ठीक है। तो उन्होंने ये भी कहा कि अगर आप ये सब काम करते हैं, आगे जाते हैं, तो लोग आपके पास आएंगे और अपने आप को उससे जोड़ लेंगे, ठीक है। जो लोग आज आपको कह रहे हैं तू कुछ नहीं कर पाएगा, आप अपने मेहनत और मेहनत के दम पर बहुत कुछ कर सकते हैं। तो what advice did Annan offer Bama, यानी कि अन्नन ने बामा को क्या सलाह दी? तो Annan offered advice of studying with care, learning all she can, to be ahead in her lessons and to work hard. यानी कि अन्नन ने सावधानी से पढ़ना ही करने, सब कुछ सीखने, याद करने और अपने पाठों में आगे रहने और कड़ी मेहनत करने की सलाह दी। Then the people will come to her and attach themselves to her. और उन्होंने ये भी कहा कि जब आप ये सब करेंगे तो लोग आपके पास आएंगे और आपको खुद से जोड़ेंगे। ठीक है, तो इतना सारा कुछ उन्होंने समझाया। तो हमारा जो 12th English का जो 6th most important question था चैप्टर 1 से 6 तक, वैसे मैंने इस video में एक एक क्वेश्चन ही लिया है, चैप्टर वाइज क्वेश्चंस भी मैं आपको बता रहा हूँ, सब कुछ मैं आपको बताऊंगा, टेंशन मत लीजिएगा। ठीक है, तो आज की क्लास तो यहीं पे फिनिश हो जाएगी क्योंकि इसमें मैंने आपको 6 क्वेश्चंस बता दिए। ऐसे ही मैं कई क्लासेस लेकर आऊँगा, सिर्फ यही एक क्लास नहीं, ऐसे ऐसे मैं कई क्लासेस आपको प्रोवाइड कराऊंगा। ठीक है, तो मैं आपके साथ हूँ, बस आप हमारे साथ जुड़े रहें। ठीक, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट video में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तैयारी करते रहिए, तब तक के लिए जय हिंद।